नात्मिक सिक्षक बीएड बनाम बीएड के बीच में जो लडाई चल रही थी उस लडाई के बीच सुप्रीम कोट का एक बड़ा फैसला सामने आया और बीएड अभ्यारतियों के लिए एक खुशकबरी सामने आई वो खुशकबरी क्या है आईए जानते हैं आज 29 अगेस्ट 2023 को ये मैथर जो है सुप्रीम कोट में लगा था ये जो इशू है ये जितने भी चतिसगर में जो बीएड श्टुडेंट का ये जैजमेंट आया था सुप्रीम कोट का 2003 में अभी जैजमेंट जो आया है उस जैजमेंट में 2028 का जो नोटिफिकेशन था नोटिफिकेशन निकाला था 2030 में उस नोटिफिकेशन में कुछ लोगों ने वो हाई कोट में चैलेंज किया था कि बीएड शुडेंट को कांसलिंग में आप मत बढ़िये कांसलिंग में अलाव मत करिए तो हाई कोट ने बीएड उड़ कॉडेंट पो अलग कर दिया अटा दिया काउंस्लिंग से और जिसके अगेंस में हम हमारे जो स्टुडेंट थे बीएट स्टुडेंट जिल की तरब से मैं आज कोट में अफियर हुआ वह लोग उसमें पार्टी नहीं थे इस केस में हमने पर्मिशन टू फाइल एसलपी सुप्रेम कोट में पाइल किया और यह मैंटर कल हमने बहुत मुस्किल से कल इसको फाइल किया और आज वह मेंशनिंग करके लगवाया आज मैंटर लगा था आइटम नमबर 54 और कोट ने सारी चीज़ें अबजर्व करी हमारा यह आर्गुमेंट भी हमने यह मैंशन भी किया कि जब एक व्यक् केस में यह जो मैटर है इस मैटर में जो जजमेंट आया है वो 2030 का और 2018 से लेके 2030 तक बहुत सारे स्टेट नोटिफिक्शन निकाले हैं जिसमें कि बेट बैठे हैं और एक्जामिनिशन में सलक्ट हुए हैं और सलक्ट होने के बाद उनका जो काउंसलिंग होती है उसमें रो को यहारािक्शन दिया है कि रॉप आप योगो जो इस की बिछ डाला जाए जो भी उनके आपाउंस्विक्शन होगा तो और यह एक बहुत बड़ी झांसलिंग के लिए और कन्या कुमारी से बंगाल की खाड़ी तक जितने भी B8K स्टूडेंट है जिन्हों है 2018 से 2013 तक का एक्जाम दिया है और जिनका नोटिफिकेशन आया है वो सारे लोग जो है इस एक्जाम में आने वाले फिचर में बैठेंगे उनका सेलेक्शन होगा तो यह उसमें एक क्लॉस डाल दिया जाएगा कि आपका अपॉइमेंट जो किया जा रहा है वो एक टेंपरी अपॉइमेंट किया जा रहा है जब तक कि हाई कोड का जज्जमेंट नहीं आ जाता और और अल्यडी जो हमारे स्टूडेंट हमें हमकिए प्रिटिशनर थे नहीं वहां thank you